जटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक बिग ब्लिस बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान का अपका स्वागत है एगृ कमोर्टी के बात करें तो पिछला अपता काफी इमपौर्टन रहा है नो करें मही मंद्ही है पूर thousand रहा है एक लिए यद्दिन से हमने पूरे मही मंद्हिए हमote शभी आज सभी असेक्टिन G足 देखिए उसी का एक कैस्केटिंग एफेक्ट हमने एग्री में भी आती हुए देखा परफॉर्मेंस वाइस बात करें तो सबसे पहले कैस्टर के अंदर हमने देखा प्रोडेक्शन कम होने के चलते ओर और लॉट लुक तो पॉजिटिव है बट डिस्पाइट महीं में बाकी साथ आठ सो का लेवल तोड़ता हुआ आठ जार तक का भी लेवल दिखा दे बट पिछले हफ्टे की अगर हम बात करें तो प्राइजस पॉने परशन की तीजी के साथ बंद हो दो में कामियाब रहा अगले हफ्टे के लिए साथ पाथ सो की रींच में लेने के लिए तो यहां पर हमने काफी सर्प्राइज बहुँ आते वे देखा प्राइजस के अंदर पांच परशन की गिरावट हमने आते वे देखी कही न कहीं प्रोडेक्शन लॉसस के चलते इल्ड में भी लॉस के चलते हमने देखा था प्राइजस में एक जबर्दस पीजी बनी जो ग्यारा सो चालीस तक का लेवल दिखा दिया था बट ओवराल कहीं न कहीं डिमांड कंसर्ण के चलते प्राइजस के अंदर फिर से हमने गिरावट आते वे देखी ओवराल एक हजार चालीस से लेकर एक हजार पचास का एक स्ट्रॉंग सपोर्ट हम मैंधा में देख पाएं कोटन कंप्लेक्स की अगर बात की जाए तो कॉटन के अंदर हमने आदे पर्ट की भरत के साथ मार्केट 48,000 के करीक हमने क्लोज होते वे देखा जबकि कॉटन सी डॉयल के के अंदर साड़े चार परसेंट से जादा की देजी कॉटन में हम देख रहे हैं कई ना कहीं कवर्म सेंट का लेवल प्रिश नहीं होता है काइना के 140 से 148 सेंट के बीच में ही मार्केट मूब करता हुआ दिखेगा वाटन शिट ओई के अंदर हमने पहले भी कहा था कि 2750 से लेकर 3000 के बीच में मार्केट का एक दाइरा बना हुआ रहेगा 10 जून तक हमें लगता है ये दाइर होने के चलते डिमांड इंप्रूब होगा गौर्मेंट के वी जो फीगर्स है वो बता रहे हैं कहीं न कहीं डेरी इंडस्ट्री की जो डिमांड है वो डबल डिजिट ग्रोग करते वे दिखाई देगी जिसके चलते हमें लगता है आने वाल टाइम में पॉर्टन से ऑईल क एक 3050 का लेवल भी दोड़ करतावा दिखेगा वहीं कवार कॉंप्लेक्स काफी इपॉर्टन है जहांपे कर्टी क्यों रिक काउंट्स के चलते हमने देखा प्राइजस का पर्णमेटल काफी मजबूत है साथ में रुपए की गिरावट भी एक्सपोर्ट को सपोर्ट कर र जिसके चलते हैं गवार और गवार गम दोनों में ही एक देजी का रूप बनावा रहेगा गवार जैसे की 6000 का लेवल कर्टीनियू मेंटेन करने में 680 का पहला लेवल और 680 के उपर अगर प्राइजस होल्ड कर जाता है तो 6250 तक का भी लेवल देख पाएंगे गवार गम क का इपॉर्टन हरडल है ये लेवल ब्रीज करने पे हम 12-1200 तक के भी लेवल देख पाएंगे तो ओर और गवार को भी अगले हमते के लिए हम लेके चल सकते हैं मसालों के अंदर दमाव कंटीनियू रहेगा नोड़ लोड लेवल पे फंडमेंटल को देखते वे बाइंग भी लोड़ते वे दिखाई देगी बट कहिना कहीं हदी पूरे मसालों के अंदर काफी शांदार दिखाई दे रही है अच्छी गिरावट के बाद रिकावरी भी अच्छी रही बट धियान रखिए हायर लेवल पे जब तक 8400 की उपर क्लोस नहीं होता है मार्केट 8000 से 8400 चार सो पी पीछ में रहेगा जबकि जीरा धनिया अगले एक डेल मैंने गिरावट का रूप कंटीन्यू रहेगा बट जब जब बड़ी गिरावट होती है लोवर लेवल से हम बाइंग भी अच्छे से लौटते वे देखेंगे धनिया में जैसे 10800 का लेवल चुआ हमारी हुई थी कि 10-500 तक की सपोर्ट लेने चाहिए थे बट 10-800 का लेवल चुने के बाद तुरंत लोवर लेवल पर बाइंग लौटती वे दिखी जो अगले अपते हमें रगता है कि 11-600, 11-700 का एक बाउन दिखा सकता है जीरे के अंदर भी 22-0 के उपर जाता हूँ अपर प्रा बिग ब्लिस बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान